Hello everyone, PK Rohilla study point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Computer teacher MCQ सीरीज के पार्ट तेरह के वीडियो में आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इस चैनल पर computer teacher की तैयारी के अलावा paymanager, shala darpan और अन्य विभाग, शिक्षा विभाग से संबंधित जितनी भी जानकारी है वो आपको प्रोवाइड करा दी जाती है। और जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनके लिए जो महत्वपूर्ण सूचना है वो भी इस चैनल पर प्रसारित की जाती है। तो आज का पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। वाल्व लगे कंप्यूटर किस पीढ़ी के हैं? पहला प्रश्न है, वाल्व लगे कंप्यूटर किस पीढ़ी के हैं? ऑप्शन है पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी। तो वाल्व है वो पहले कंप्यूटर पीढ़ी में लगे होते हैं। पहली पीढ़ी कंप्यूटर है उनमें निर्वात वाल्व यानी निर्वात जो नलिका है जिनको हम वैक्यूम ट्यूब कहते हैं, इसका इस्तेमाल किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, स्टोरेज यूनिट क्या प्रोवाइड करते हैं? डेटा टाइप करने के लिए प्लेस, इंफॉर्मेशन और इंस्ट्रक्शन जब मेमोरी में यूज रहे हो उन्हें स्टोर करने के लिए प्लेस, या इंफॉर्मेशन प्रिंट करने के लिए प्लेस, या उपयुक्त सभी। तो जो स्टोरेज यूनिट है वो हमें इस प्रकार से इंफॉर्मेशन और इंस्ट्रक्शन जब मेमोरी में यूज हो रहे हो उस समय स्टोर करने के लिए जगह उपलब्ध कराती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम आई सी आर में सी का पूरा रूप बताइए। यानी एम आई सी आर में जो सी है उसका पूरा रूप क्या है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं एम आई सी आर की। एम आई सी आर का जो पूरा नाम होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। याद रखना, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन इसका पूरा नाम होता है। तो यहाँ सी में कैरेक्टर हुआ, सी से क्या हुआ? कैरेक्टर, जो कि अपने ऑप्शन नंबर चार में मिलेगा आपको। तो इस प्रकार से प्रश्न आ सकता है, कई बार पूरी फुल फॉर्म ना पूछ के किसी एक शब्द का भी अर्थ पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एलसीडी कब अस्तित्व में आई? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो एलसीडी है, एलसीडी का पूरा नाम पहले मैं आपको बता देता हूँ। जो एलसीडी है, एलसीडी का पूरा नाम है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले।
तो सबसे पहले आपको याद रखना है एलसीडी का पूरा नाम है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ये कब अस्तित्व में आई? 1970 में, 1960 में, 75 में, उन्नीस सौ पैंसठ में। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा 1970 में। एलसीडी है वो 1970 में आई थी। या इसका पूरा नाम भी याद रखना है liquid crystal display, liquid crystal display. Next प्रश्न है, ब्लूटूथ नाम किस राजा के नाम पर रखा गया? जो ब्लूटूथ है वो नाम किस राजा के नाम पर रखा गया था? सिकंदर, हेराल्ड ब्लेटेंड, नेपोलियन या एलास्का? तो ब्लूटूथ है उसका नाम हेराल्ड ब्लेटेंड जो राजा था उसके नाम पर, हेराल्ड ब्लेटेंड जो ब्लेटेंड नाम है इसी नाम पर ब्लूटूथ नाम रखा गया। अगला प्रश्न है, वर्तमान कंप्यूटर निम्न में से किस पर आधारित है? वर्तमान के जो कंप्यूटर है वो किस पर आधारित है? ग्रेगोरियन कैलेंडर पर, यूएस कैलेंडर पर, ग्रीक कैलेंडर पर या यूके कैलेंडर पर? तो वर्तमान के जो कंप्यूटर है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित है। कौन से कैलेंडर पर? ग्रेगोरियन। अगला प्रश्न है, वह लेडी जिसने चार्ल्स वेबेज के साथ कार्य किया और जिन्हें पहला कंप्यूटर प्रोग्रामर माना गया है, यानी पहला कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन है जिन्होंने चार्ल्स वेबेज के साथ भी काम किया था? ऑप्शन आपके सामने है, lady Augusta, lady Nesta, lady Smith या लेडी फेडर। तो आप सभी जानते हो ये हो जाएगा लेडी अगस्ता। लेडी अडा अगस्ता का नाम है, ये पहली कंप्यूटर प्रोग्रामर भी मानी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? जो पैकमैन कंप्यूटर है वो किस काम के लिए बना था? खेल के लिए, बैंक के लिए, शेयर बाजार के लिए या पुस्तक प्रकाशन के लिए? जो पैकमैन है वो गेम के लिए बना था। किसके लिए बना था? गेम के लिए। तो ऑप्शन नंबर पहला है खेल के लिए, ये राइट आंसर यहाँ हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी मेल में मौजूदा तारीख एंटर करने के लिए क्या प्रयास किया जाता है? कोई भी मेल है उसमें मौजूदा तारीख एंटर करने के लिए, वर्तमान तारीख, मौजूदा तारीख का मतलब है वर्तमान तारीख एंटर करने के लिए क्या प्रयास किया जाता है? इनमें से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है तारीख एंटर करने के लिए, डेट के लिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा control plus semicolon. Control plus semicolon है, ये राइट आंसर हो जाएगा वर्तमान जो डेट है वो इंसर्ट करने के लिए, कंट्रोल प्लस सेमीकोलन। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्लूटूथ तकनीक किस वर्ष में आई? ब्लूटूथ जो तकनीक है वो कौन से वर्ष में अस्तित्व में आई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ नवासी में या दो हज़ार में? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में। ब्लूटूथ है इसका आविष्कार उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में। ये आपको याद रखने बहुत ही बेसिक फंडामेंटल्स के प्रश्न है, लेकिन यदि आपको ये याद नहीं हो तो आप परीक्षा में एक अंक पीछे हो सकते हैं इनसे। तो नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में पहला साइबर ग्रामीण केंद्र किस राज्य में संचालित हुआ? पहला साइबर ग्रामीण केंद्र किस राज्य में संचालित हुआ था? कर्नाटक में, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में या राजस्थान में? तो राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक में। कर्नाटका में है पहला जो साइबर ग्रामीण है, ग्रामीण केंद्र है, वो स्थापित हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का प्रथम कंप्यूटर विश्वविद्यालय है। भारत का पहला कंप्यूटर विश्वविद्यालय कौन सा है? जवाहरलाल नेहरू कंप्यूटर विश्वविद्यालय, इंदिरा गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय, अब्दुल कलाम कंप्यूटर विश्वविद्यालय या राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय। उसका राइट आंसर है राजीव गांधी, राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर था। प्रथम पीढ़ी का जो कंप्यूटर था वो कौन सा था? इलेक्ट्रोमैकेनिकल था या मैकेनिकल था या इलेक्ट्रिकल था या इनमें से सभी थे? तो प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर है वो इलेक्ट्रोमैकेनिकल मैकेनिकल थे। इलेक्ट्रो मैकेनिकल यानी विद्युत यांत्रिक। कैसे थे? विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर थे। अगला प्रश्न है, असिस्टेंट क्या है? असिस्टेंट क्या है? सहायता और सुझाव देने वाला एक एनिमेटेड कैरेक्टर है या एक एप्लीकेशन है जिससे आप नोट्स ले सकते हैं और उसे एक फाइल में सेव कर सकते हैं, या स्टैंडर्ड टूल बार पर एक बटन जो प्रिंट कमांड को एग्जीक्यूट करता है, या डिक्शनरी फाइल में प्राय गलत वर्तनी देने वाले शब्दों का संग्रह है। तो एस्टिमेटेड क्या है? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सहायता और सुझाव देने वाला एक एनिमेटेड कैरेक्टर, यानी असिस्टेंट। आप सभी जानते हो जो ऑफिस आता है, M S office, Microsoft Office, उसमें एक एनिमेटेड आकृति आती थी, एनिमेटेड कैरेक्टर आता था जो ऑफिस असिस्टेंट कहलाता था। तो किस लिए होता था? सहायता और सुझाव देने वाला एक एनिमेटेड कैरेक्टर है, वो ही असिस्टेंट कहलाता था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा इंटरनेट का पूर्ववर्ती है? इंटरनेट का पूर्ववर्ती इनमें से कौन सा है? अर्पानेट, एक्स्ट्रानेट, यूजनेट या इंट्रानेट? तो यहाँ आपको मैं बता देता हूँ, इसका जो राइट आंसर है वो है अर्पानेट। आप सभी को जानते हो इंटरनेट का पूर्ववर्ती भी कहते हैं किसको? अर्पानेट को। अर्पानेट विश्व का पहला नेटवर्क है। A R P A, ARPA net. ARPANET का पूरा नाम है advance research project agency network. याद रखना है, एक बार फिर से सुन लीजिए, advance research project agency network, ये अर्पानेट का पूरा नाम है। और ये विश्व का पहला जो नेटवर्क है वो अर्पानेट ही है, जो कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो अमेरिकी सेना को सूचनाओं के आदान प्रदान में, युद्ध में जो सूचनाएं प्राप्त करनी होती है उनमें कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, इसलिए अमेरिका के सुरक्षा विभाग ने एक नेटवर्क तैयार किया जो अर्पानेट कहलाया।
नेक्स्ट प्रश्न की हम बात करते हैं, सब टाइटलिंग प्रणाली भारत में किस सॉफ्टवेयर कंपनी ने? ऑप्शन आपके सामने सीडेक, विप्रो, सहारा या रिलायंस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीडेक, यानी सब सब टाइटलिंग प्रणाली है भारत में सीडेक जो सॉफ्टवेयर कंपनी है उसने प्रारंभ की थी। अगला प्रश्न है, डायग्नो डायग्नोस्टिक राउटिंग का क्या कार्य है? डायग्नोस्टिक जो राउटिंग है उसका क्या कार्य है? सीपीयू या अन्य उपकरणों की खराबियों को ढूंढने वाले छोटे छोटे प्रोग्राम, या प्रोग्राम के एरर ढूंढने वाले छोटे प्रोग्राम, या प्रोग्रामों के एरर ढूंढने के बाद प्रोग्राम ठीक करना, यह सभी सत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीपीयू या अन्य उपकरणों की खराबियों को ढूंढने वाले छोटे छोटे प्रोग्राम है वो डायग्नोस्टिक राउटिंग कहलाते हैं। अगला है, बेसिक भाषा का आविष्कार कब किया गया? जो बेसिक भाषा है उसका आविष्कार कब किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में या उन्नीस सौ अठहत्तर में? तो जो बेसिक भाषा है उसका आविष्कार हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में, याद रखना है उन्नीस सौ इकहत्तर में। बेसिक भाषा का जो पूरा नाम है वो बी से हो जाएगा बिगिनर्स सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शन कोड, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रथम कंप्यूटर जिसमें स्टोरेज की सुविधा थी, ऐसा कौन सा पहला कंप्यूटर था जिसमें स्टोरेज की सुविधा थी? स्टोरेज का मतलब आप सभी जानते हो, जिसमें हम डाटा को स्टोर भी कर सकते हैं। ऐसी सुविधा कौन सी कंप्यूटर में थी सबसे पहले? एडसेक, एडवेक, मार्क फर्स्ट या ए सी ई। तो ऐसा कंप्यूटर था एडसेक। एडसेक जो कंप्यूटर है ये एडसेक कंप्यूटर था, E D S S C. प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर था EDSAC, electronic discrete storage automatic computer, ये एडसेक का पूरा नाम है। तो इसमें सबसे पहले स्टोरेज की सुविधा उपलब्ध थी। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में शुरू हुआ था? मल्टी प्रोग्रामिंग का जो प्रयोग है वो कौन सी पीढ़ी कंप्यूटर में हुआ था? तीसरी पीढ़ी, प्रथम पीढ़ी, दूसरी या चौथी? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरी पीढ़ी में। मल्टी प्रोग्रामिंग का जो प्रयोग है वो तीसरी पीढ़ी कंप्यूटर में हुआ था, याद रखना है। तीसरी जो पीढ़ी थी जिसमें आईसी का प्रयोग हुआ था, इसी पीढ़ी कंप्यूटर में मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग हुआ था। मल्टी प्रोग्रामिंग का अर्थ है कि एक समय में हम एक से अधिक प्रोग्राम कर सकते हैं, एक से अधिक प्रोग्राम को रन कर सकते हैं, एक से अधिक एप्लीकेशन रन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, नंबरों के सेट में सबसे बड़ी वैल्यू की गणना कौन सा फंक्शन करता है? नंबरों का जो एक सेट हमारे पास दिया हुआ है उसमें से सबसे बड़ी वैल्यू की गणना कौन सा फंक्शन करता है, उस फंक्शन का नाम हमें बताना है जो सबसे बड़ी वैल्यू की गणना करता है। मैक्स, मिन, काउंट, एवरेज। तो मैक्स नाम का जो फंक्शन होता है आप सभी जानते हो, मैक्स नाम का फंक्शन है, ये मैक्स नाम का फंक्शन है जो क्या करेगा, दी गई नंबरों के सेट में से सबसे बड़ी वैल्यू यानी मैक्सिमम वैल्यू वो फाइंड करेगा। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सेल फोन उपभोक्ता सर्वप्रथम मोबाइल पर नेट सर्फिंग कर पाए गए? किस राज्य में सेल फोन उपभोक्ता सर्वप्रथम मोबाइल पर नेट सर्फिंग कर पाए? मोबाइल पर नेट सर्फिंग करने वाले पहले थे आंध्र प्रदेश के। कहाँ के थे? आंध्र प्रदेश के।
अगला प्रश्न है, पर्सनल कंप्यूटर किस श्रेणी के कंप्यूटर से संबंधित है? यानी जो पर्सनल कंप्यूटर है वो कौन सी श्रेणी कंप्यूटर से संबंधित है? माइक्रो, मिनी, मेन फ्रेम या सुपर? तो यह माइक्रो कंप्यूटर से संबंधित है। कौन सी कंप्यूटर से है? अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? यानी भारत में ही निर्मित पहला कंप्यूटर कौन सा था? सिद्धार्थ, आर्यभट्ट, विक्रम या आसूस? तो भारत में निर्मित जो पहला कंप्यूटर था उसका नाम था सिद्धार्थ। क्या नाम था? सिद्धार्थ। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए, तो इनको आप रिवाइज कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए।